Good morning, good morning. Prabhat Singh, Divyanshu Singh Rajput, Nishu Kumari, सब लोगों को गुड मॉर्निंग। और आप सभी का सैम लर्निंग ऐप के इस केमिस्ट्री क्लास में स्वागत है। फास्ट बउआ, फास्ट, जल्दी जल्दी जो भी लोग ज्वाइन करने वाले हैं जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। सर हिंदी मीडियम है या इंग्लिश मीडियम? हिंदी मीडियम है, इलेवेंथ का केमिस्ट्री चलेगा इसमें। अगर कोई बच्चा ट्वेल्थ का, अगर मैथ ट्वेल्थ का जुड़ा होगा तो वो लोग का क्लास जो है वो कैंसिल हो चुका है। कल का जो है रूटीन बता दी। अगर कोई बच्चे मैथ वाले जो इस चैनल पर ट्वेल्थ क्लास वाले जुड़े होंगे तो उनका क्लास कैंसिल हो चुका है बउआ। Prabhat Singh, Rohit Kumar good morning. Sir English medium का कब होगा? बस इसके बाद दस से ग्यारह हिंदी मीडियम है और ग्यारह से बारह इंग्लिश मीडियम होगा केमिस्ट्री। चलिए, तो आप सभी लोग जुड़ गए हैं एक बार से, सभी लोग का इस जो है लाइव क्लास में welcome है। आज हम लोग Introduction Of Chemistry स्टडी करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं कौन हूं, ठीक है। मुझे बच्चे जो है वो Chemistry Guru Manish sir के नाम से जानते हैं। इसमें से कुछ लोग आप लोग शायद पहचान भी रहे होंगे, ठीक है। नहीं जानते होंगे जो लोग, उनको मैं बता देता हूं कि मैं आपको जो है केमिस्ट्री पढ़ाऊंगा इस सैम ग्रुप में, और मेरा नाम मनीष सर हुआ, ठीक है। I am also known as Chemistry Guru Manish sir, ठीक है। तो चलिए आप लोग बने रहिए, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं बउआ। देखिए केमिस्ट्री जो है वो आप लोग को थोड़ा सा टफ लगता है, ठीक है। टफ इस कारण से लगता है कि आप लोग उसे अच्छे तरीके से समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। अगर केमिस्ट्री को हम लोग अच्छे से समझ करके कॉन्सेप्ट पर फोकस करें तो वो टफ नहीं होगा। हाँ, Amit Kumar good morning, Anjali Kumari good morning, good morning. अब आ जाइए, तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं बउआ। सबसे पहले मैं आज आपको इस क्लास में, इस फर्स्ट लेक्चर में केमिस्ट्री के इंट्रोडक्शन के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो हम लोग का आज जो टॉपिक होगा बउआ वो Introduction Of Chemistry होगा, ठीक है। और जो भी ग्रुप है उसमें शेयर कर दीजिए। ये जो टॉपिक होगा वह Introduction Of Chemistry होगा।
Introduction Of Chemistry, ठीक है। सबसे पहले हम लोग केमिस्ट्री के इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे। और बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आ जाइए। यानी रसायन शास्त्र का परिचय, रसायन शास्त्र का परिचय, Introduction Of Chemistry, रसायन शास्त्र का परिचय, ठीक है। अब आ जाइए, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम लोग यह देखते हैं कि रसायन शास्त्र कहते किसको है, what is chemistry. Chemistry में हम लोग किन चीजों के बारे में स्टडी करते हैं। तो बउआ, केमिस्ट्री में आप जो भी पढ़ते हैं तो आप उसमें देखते होंगे कि पदार्थ के बारे में स्टडी किया जाता है, ठीक है। अब यह पदार्थ जो है, जैसे आप किसी तत्व की बात करते हैं, सोडियम हो गया, ऑक्सीजन हो गया, फ्लोरीन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ठीक है। तो ये सब जो भी तत्व है ये भी पदार्थ है। जल हो गया, एच टू ओ, ये सब यौगिक है आपका, ये, ये सभी तत्व हैं। और नीचे मैं आपको जो है यौगिक बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। Sodium, oxygen, fluorine, nitrogen, hydrogen, ये सब तत्व हैं। नीचे ये सब आपके जो है यौगिक हो गए, ठीक है। और इसी प्रकार जो आप मिश्र धातु जानते हैं, जैसे पीतल हो गया, जो भी एलॉय आप जानते हैं, पीतल हो गया, कांसा हो गया, स्टेनलेस स्टील हो गया, ये सब मिश्र धा-, मिश्र धातु हैं। तो सबको हम लोग एक शब्द बोलते हैं पदार्थ। और पदार्थ के बारे में आप लोग जानते हैं, मैटर और सबस्टांस के बारे में आप लोग को पता है कि मैटर और सबस्टांस क्या होता है, ठीक है ना। तो केमिस्ट्री के अंतर्गत उसी सभी मैटर के बारे में हम लोग स्टडी करते हैं और उस मैटर के सभी प्रॉपर्टीज के बारे में स्टडी करते हैं, उन पदार्थ के सभी गुणों के बारे में अध्ययन किया जाता है, उन पदार्थ के निर्माण की जो विधि होती है उसके बारे में हम लोग इस अध्ययन करते हैं, उन पदार्थ का निर्माण किन किन अवयवों से हुआ है, यानी उस पदार्थ के संगठन के बारे में हम लोग स्टडी करते हैं, ठीक है। और उन पदार्थ के मध्य में होने वाली विभिन्न अभिक्रियाओं का अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो रसायन शास्त्र, मैं आपको एक बार डिफिनीशन को रिपीट कर रहा हूं। रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है, रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम लोग पदार्थ तथा पदार्थ के गुण, संरचना, संगठन एवं उनमें होने वाले परिवर्तनों एवं अभिक्रियाओं का अध्ययन करते हैं। Good morning, good morning sir, twelfth का क्लास है? नहीं बउआ, इलेवेंथ का क्लास है। आ जाइए।
ध्यान दीजिए। तो हम लोग Introduction Of Chemistry स्टार्ट किए हुए हैं बउआ। ये आपका जो है इलेवेंथ क्लास का लेक्चर वन है, ठीक है, लेक्चर वन है ये इलेवेंथ क्लास के लिए। क्लास है आपका इलेवेंथ, इलेवेंथ क्लास का है, ठीक है। मीडियम है हिंदी मीडियम, हिंदी मीडियम का हम लोग इसमें स्टडी कर रहे हैं। हिंदी मीडियम का चल रहा है हिंदी मीडियम केमिस्ट्री, जिसका टाइम है बउआ दस से ग्यारह, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट लेक्चर है, ये मेरा इंट्रोडक्शन हो गया। अब आ जाइए, ध्यान दीजिए। तो रसायन शास्त्र क्या है बउआ, सबसे पहले मैं लिख देता हूं, उसके बाद एक बार और रिपीट कर दूंगा। आ जाइए। रसायन शास्त्र, रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है, रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत, जिसके अंतर्गत पदार्थ, पदार्थ उनके गुण, संरचना, संगठन एवं उनमें होने वाले परिवर्तनों एवं अभिक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, ठीक है। आ जाइए, ध्यान दीजिएगा। रसायन शास्त्र विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पदार्थ, उनके गुण, संरचना, संगठन एवं उनमें होने वाले परिवर्तनों का अध्य-, परिवर्तनों तथा, यहां पर कर लीजिए क्योंकि एवं दो बार हो जाएगा, परिवर्तनों तथा अभिक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, ठीक है।
तो रसायन शास्त्र क्या है, माइंड में सेट कर लीजिए बाबा। रसायन शास्त्र के अंतर्गत हम लोग फुल्ली और फुल्ली किसके बारे में स्टडी करते हैं, तो पदार्थ के बारे में स्टडी करते हैं। चलिए डेफिनेशन को एक बार और देखिए आप लोग। रसायन शास्त्र क्या है, तो विज्ञान की वह शाखा है। रसायन शास्त्र क्या है, तो विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पदार्थ, जिसके अंतर्गत पदार्थ और पदार्थ के गुण, संरचना, संगठन एवं उनमें होने वाले परिवर्तन, किन में होने वाले परिवर्तन, तो पदार्थ में होने वाले परिवर्तन तथा उनके मध्य होने वाले अभिक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, चलिए बउआ अब आ जाइए। अब जो है सबसे पहला चीज देखिए, आज हम लोग इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किए हुए हैं, उसके बाद आप जो चाहिएगा वो सारा चीज मिलेगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं, जैसे मैं आगे आपको बताऊंगा कि केमिस्ट्री के कितनी शाखाएं हैं, उसमें से हम लोग के सिलेबस में कौन-कौन सी शाखा पढ़नी है। जैसे फिजिकल केमिस्ट्री हो गया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गया, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गया, ठीक है ना। तो यह जो तीन गो पार्ट है केमिस्ट्री का, भौतिक रसायन शास्त्र, कार्बनिक रसायन शास्त्र और अकार्बनिक रसायन शास्त्र, इन तीनों पार्ट को हम लोग को अपने सिलेबस में स्टडी करना है। ठीक है, और बायोकेमिस्ट्री का भी कुछ पार्ट आ जाता है, लेकिन वह जो है आपको ट्वेल्थ में मिलेगा और मूल रूप से बायोलॉजी में वो सारा जो है केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री जो है वो हो जाता है, लेकिन कुछ पार्ट उसको हम लोग को ट्वेल्थ में स्टडी करना है। ठीक है, तो देखिए बउआ अब आ जाइए, अब हम लोग इसके बाद देखेंगे, यह तो रसायन शास्त्र का डेफिनेशन हो गया, परिभाषा हो गया। अब हम लोग ये देखेंगे कि रसायन शास्त्र केमिस्ट्री की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है। हाँ, इलेवेंथ क्लास का है रवि कुमार, हाँ पीके। चलिए आ जाइए, तो ध्यान दीजिएगा, रसायन शास्त्र इसकी उत्पत्ति किस शब्द से हुई है बउआ? तो रसायन शास्त्र जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इंग्लिश में हम लोग कहते हैं केमिस्ट्री। रसायन शास्त्र जिसे इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, केमिस्ट्री कहते हैं। केमिस्ट्री की उत्पत्ति, उत्पत्ति एक ग्रीक शब्द, एक ग्रीक शब्द केमिया, ग्रीक शब्द केमिया से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है काला रंग, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है बउआ काला रंग, काला रंग, ठीक है। आ जाइए, ध्यान दीजिएगा। तो केमिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? केमिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति, केमिस्ट्री की उत्पत्ति एक ग्रीक शब्द किससे हुई है? केमिया से हुई है। इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा आप लोग। केमिस्ट्री की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो केमिया शब्द से हुई है। और इस, यह केमिया क्या है? तो यह केमिया बउआ एक ग्रीक शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो शाब्दिक अर्थ काला रंग होता है। और यह केमिया कहां पर प्रयोग किया जाता है बउआ? तो यह केमिया शब्द जो है वह मिस्र में काली मिट्टी को कहा जाता था। मिस्र देश के काली मिट्टी, काली मिट्टी को क्या कहा जाता था? केमिया कहा जाता था, है ना। और वहीं से जो है केमिया से क्या बना? केमिस्ट्री बना। तो देश केमिस्ट्री शब्द, केमिस्ट्री की उत्पत्ति वाला शब्द हो गया आपका केमिया, और उत्पत्ति वाला देश क्या हुआ? तो उत्पत्ति वाला देश हो गया मिस्र। ध्यान दीजिएगा, तो केमिस्ट्री की उत्पत्ति वाला शब्द हो गया आपका केमिया, और उत्पत्ति वाला देश कौन सा हो गया बउआ? उत्पत्ति वाला देश हो गया आपका, उत्पत्ति वाला देश हो गया आपका मिस्र, ठीक है। उत्पत्ति वाला देश हो गया आपका मिस्र। मिस्र की काली मिट्टी को केमिया कहा जाता था। मिस्र की, मिस्र देश में प्रयोग होने वाली काली मिट्टी को क्या कहा जाता था? केमिया कहा जाता था, ठीक है। और वहीं से केमिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति हुई। तो आ जाइए बउआ, आज हम लोग इस लेक्चर में, लेक्चर वन में Introduction Of Chemistry के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको धीरे धीरे सहले सहले आगे की तरफ बढ़ाते ले जाऊंगा। अब आ जाइए नेक्स्ट देखिए बउआ, उत्पत्ति वाला देश आपको पता हो गया। मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि बताइए आधुनिक रसायन विज्ञान के का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? कमेंट में बताइए। पता होगा आप लोग को क्योंकि आपने नाइन्थ और टेंथ में भी केमिस्ट्री पढ़ा है। यस सर, मुझे भी नहीं पता था। सर आपका नेम क्या है? बउआ यहां पर मैंने लिख दिया है, मेरा नाम है Chemistry Guru Manish sir, ठीक है। इसी नाम से बच्चे जो है मुझे जानते हैं। और बउआ बताइए, लेवोजियर। हाँ गुड, जवाब आया हुआ है वैभव गुप्ता लेवोजियर। लेवोजियर नामक वैज्ञानिक ने, एंटोनी लेवोजियर, एंटोनी लेवोजियर उनका पूरा नाम था। एंटोनी लेवोजियर जो है वो फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री कहलाते हैं, आधुनिक रसायन विज्ञान के जनक कहलाते हैं। ठीक है, आ जाइए, ध्यान दीजिए बउआ, गौर कीजिएगा। तो यहां पर मैं आप लोग को बता रहा हूं, लिख देता हूं, चलिए सब लोग को याद हो गया होगा। एंटोनी लेवोजियर, क्या नाम था? एंटोनी लेवोजियर। ठीक है, वो फ्रांसीसी थे और उन्होंने द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उन्होंने द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, जिसके कारण उनकी काफी पॉपुलैरिटी हुई और उसका जो है केमिस्ट्री में बहुत यूज हुआ, जिसके कारण उन्हें केमिस्ट्री का जन्मदाता कहा गया। जो आज के डेट में जो केमिस्ट्री का हम लोग सुबह से लेकर के शाम तक यूज करते हैं, उस पर डिपेंड है, ठीक है ना। तो इतना सारा केमिस्ट्री को आगे बढ़ाने में एंटोनी लेवोजियर, प्रीस्टले, इन सभी वैज्ञानिक का काफी योगदान रहा। और एंटोनी लेवोजियर के द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत के कारण उन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा गया, आधुनिक रसायन का जनक कहा गया। ठीक है, तो चलिए बउआ इस पॉइंट को हम लोग नोट कर लेते हैं क्योंकि सबको पता होना चाहिए। देखिए केमिस्ट्री जो है वो प्रायोगिक विषय है, एक्सपेरिमेंटल साइंस है, क्योंकि सुबह सुबह जो है आप ब्रश करने से लेकर आप ब्रश करते हैं तो ब्रश करते हैं बउआ तो उसमें जो पेस्ट यूज करते हैं वो भी जो है केमिस्ट्री है, उसमें भी जो है सारे पदार्थ को मिक्स करके और उसके एक्शन को देखा जाता है कि पेस्ट में क्या क्या मिलाया जाए ताकि वो हमारे दांतों की गंदगी को दूर करे। हम लोग शैम्पू लगाते हैं, साबुन से स्नान करते हैं, कपड़ा को जो है डिटर्जेंट पाउडर से धोते हैं, तो ये सब का सब केमिस्ट्री का कमाल है। जो हम लोग जैसे अभी अभी जो रिसर्च हो रहा है बउआ, जो डॉक्टर लोग रिसर्च कर रहे हैं कोरोना महामारी का दवा बनाने के लिए, कोरोना महामारी की दवा बनाने के लिए जो रिसर्च हो रहा है, इसमें केमिस्ट्री का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक है, उसमें केमिस्ट्री का बहुत अच्छा योगदान है बउआ। सारे जो भी आपको मेडिसिन मिलता है उसमें बहुत सारे केमिकल्स का कंपोजिशन होता है, बहुत सारे रसायनों का वह संगठन होता है जो दवा होता है, और जिस दवा को खाने के बाद हमारे शरीर के अंदर के जो रोगजनक जीवाणु होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। ठीक है, तो आइए अब हम लोग इस पॉइंट को नोट कर लेते हैं। तो सब कुछ हम लोग बताएंगे सुबह से लेकर के शाम तक जो हम लोग मैक्सिमम यूज करते हैं वो सभी के सभी केमिस्ट्री के ही होते हैं। जैसे यह इंक जो मैं लिख रहा हूं बउआ, यह इंक भी केमिकल से बना हुआ है। इस इंक को जो हम लोग लिख, जिस इंक से हम लोग लिख रहे हैं, ये इंक भी केमिकल से बना हुआ है। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा, आ जाइए। तो आधुनिक रसायन का जनक, आधुनिक रसायन का जनक, father of modern chemistry, father of modern chemistry किसे कहा जाता है? तो एंटोनी लेवोजियर। किसे कहा जाता है बउआ? तो एंटोनी लेवोजियर को कहा जाता है। Father of chemistry Antoine Lavoisier को कहा जाता है, एंटोनी लेवोजियर। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एंटोनी लेवोजियर को कहा जाता है father of chemistry, Antoine Lavoisier को हम लोग कहते हैं। कोई प्रॉब्लम? एक मिनट आप लोग बने रहिए। चलिए, साउंड में कोई प्रॉब्लम है? साउंड अच्छे से जा रही है ना? कमेंट कीजिए आप लोग, साउंड में कोई प्रॉब्लम नहीं ना है? तो आ जाइए, आधुनिक रसायन का जनक हम लोग कहते हैं वो हुआ एंटोनी लेवोजियर को। अब आ जाइए, एंटोनी लेवोजियर को हम लोग आधुनिक रसायन का जनक क्यों कहते हैं, इसके पीछे रीजन क्या है? ठीक है, ध्यान दीजिएगा।
चलिए ठीक है, आ जाइए। आधुनिक रसायन का जनक एंटोनी लेवोजियर को क्यों कहा जाता है? तो एंटोनी लेवोजियर, एंटोनी लेवोजियर ने क्या ऐसा काम किया था बउआ जिसके कारण उन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री का उपाधि दे दिया गया, आधुनिक रसायन का जनक कहा गया? क्या ऐसा उन्होंने जो है कमाल दिखाया था? तो बउआ ऐसे तो बहुत सारे वैज्ञानिक थे, लेकिन उन्हें जो है फादर ऑफ केमिस्ट्री नहीं कहा गया, ठीक है। एंटोनी लेवोजियर को ही क्यों कहा गया? तो एंटोनी लेवोजियर ने एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया और वह सिद्धांत था द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत। उस सिद्धांत का नाम क्या था? द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत। और द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत ने रसायन शास्त्र में एक क्रांति लाई, जिसके कारण इन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री नामक उपाधि से नवाजा गया। आ जाइए बउआ, तो एंटोनी लेवोजियर ने किसका प्रतिपादन किया, किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? यह सिद्धांत जो है काफी इंपॉर्टेंट है, मैं इस सिद्धांत को बताऊंगा और उसके बाद जो है हम लोग केमिस्ट्री का जो भी ब्रांच होता है उस ब्रांच के बारे में भी स्टडी करेंगे, ठीक है। तो बने रहिए आप लोग। एंटोनी लेवोजियर ने द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत, द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत, द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत, जिसे हम लोग law of, law of conservation, law of conservation of mass, law of conservation of mass English में बोलते हैं। द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत को इंग्लिश में क्या कहते हैं बउआ? तो द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत को इंग्लिश में हम लोग law of conservation of mass के नाम से जानते हैं, ठीक है। यह जो है, यह सिद्धांत ठीक सेम टू सेम उसी सिद्धांत की तरह है जो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत आप लोग जानते होंगे। अगर नहीं जानते होंगे तो मैं बताऊंगा अभी जस्ट। <clears throat> तो एंटोनी लेवोजियर ने द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत का प्रतिपादन किया, का प्रतिपादन किया, प्रतिपादन किया, जिसके कारण, जिसके कारण इन्हें, इन्हें आधुनिक रसायन का, आधुनिक रसायन का जनक, जनक का मतलब पिता, आधुनिक रसायन का जनक। It means English में आप क्या बोलोगे बउआ, तो इंग्लिश में father of chemistry, father of chemistry कहा जाता है। ठीक है, अब हम लोग आगे देखते हैं, ध्यान दीजिए। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर बार-बार आप बोल रहे हैं फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा गया क्योंकि इन्होंने द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत जो है वह क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग को बता दीजिए। तो बउआ मैं आप लोग को अभी जस्ट बताऊंगा द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत के बारे में, और द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत को पढ़ने के बाद हम, मैं आप लोग को टाइप्स ऑफ केमिस्ट्री, जो ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री है उस ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री को बताऊंगा, और उसमें कौन कौन सा ब्रांच जो है वो हमारे सिलेबस में है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, देख लीजिए थोड़ा सा द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत के बारे में कि आखिर द्रव्यमान संरक्षण सिद्धांत क्या कहता है, जिसके कारण हमारे केमिस्ट्री में जो है क्रांति आ गई और उसके बाद जो है बहुत सारी रासायनिक अभिक्रिया होने लगी। देखिए, हम लोग डालते हैं बउआ टॉपिक।